हेलो गाइस, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. तो आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कक्षा नौ के पाठ्यक्रम परिचय के बारे में। तो गाइज यहाँ पर हमने कक्षा नौ के जीव विज्ञान के पाठ्यक्रम परिचय को लिख दिया है। तो आइए अब हम लोग जो हम लोगों के कक्षा नौ में बायोलॉजी का सब्जेक्ट है, क्या क्या बायोलॉजी के चैप्टर हैं, हम लोग उसके बारे में जानते हैं। तो गाइज बायोलॉजी के चैप्टर के साथ साथ इसमें कौन से फिजिक्स के चैप्टर हैं, कौन से केमिस्ट्री के चैप्टर हैं, हम लोग इनके बारे में भी जानेंगे। तो गाइज यहाँ पर हम लोगों का है पहला हमारे आसपास के पदार्थ पहले से लेकर चौथे तक, जो पहले से लेकर चौथे तक का चैप्टर है वह हमारे केमिस्ट्री का है। पहले से लेकर चौथे चैप्टर जो हमारे हैं ये हमारे केमिस्ट्री सब्जेक्ट के हैं। तो इसे पढ़ाएंगे हमारे क्लासेज के प्रज्वल सर। गाइस ये जो पहले से लेकर चौथे चैप्टर हैं ये केमिस्ट्री के हैं और ये आपको पढ़ाएंगे प्रज्वल सर। इसके पश्चात जो पांचवा, छठवां, सातवां ये तीनों बायोलॉजी के हैं। ये तीनों पांचवा, छठवां, सातवां, ये जिनों ये तीनों जो टॉपिक हैं ये बायोलॉजी के हैं। और यहाँ तेरहवां, चौदहवां, पंद्रहवां ये तीनों टॉपिक भी बायोलॉजी के हैं। तो गाइज यहाँ पर जो कक्षा नौ में बायोलॉजी का पाठ्यक्रम है वो छः चैप्टर है, छः, सात, आठ, तेरह, चौदह, पंद्रह, ये छः चैप्टर बायोलॉजी के हैं। इसे मैं पढ़ाऊंगा। मैं, मेरा नाम है सचिन, आज से मैं आपको बायोलॉजी का सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा। इसके पश्चात जो यहाँ से आठवें से लेकर बारहवें तक का चैप्टर है, आठवें से लेकर जो बारहवें तक का चैप्टर है ये आप लोगों के फिजिक्स पोर्शन में आता है। इसे आप लोगों को पढ़ाएंगे हमारे क्लासेज के Aniket sir, Aniket sir. Guys यह हो गया, आप लोगों ने जान लिया कि कक्षा नौ में कौन-कौन से हमारे चैप्टर फिजिक्स के हैं, कौन से हमारे चैप्टर केमिस्ट्री के हैं, कौन से हमारे चैप्टर बायोलॉजी के हैं। तो गाइस कक्षा नौ में चार चैप्टर केमिस्ट्री के हैं, इसके पश्चात चार चैप्टर फिजिक्स के हैं, छः चैप्टर बायोलॉजी के हैं। तो हम लोग इसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो गाइज हम लोगों का जो इसमें आता है जीवन की मौलिक इकाई पहला चैप्टर है, जिसे हम लोग कोशिका कहते हैं। गाइज कोशिका किसी भी जीव की संरचनात्मक और क्रियात्मक छोटी इकाई है, जिसे हम लोग कोशिका कहते हैं। कोशिका का खोज रॉबर्ट हुक ने, रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किए थे। रॉबर्ट हुक सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किए थे। और ये सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक कोशिका की खोज किए थे, वो भी अनगढ़ सूक्ष्मदर्शी के द्वारा, अनगढ़ सूक्ष्मदर्शी के द्वारा, अनगढ़ सूक्ष्मदर्शी, गाइस जो इसमें हम लोगों का है कोशिका, कोशिका का खोज रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में और अनगढ़ सूक्ष्मदर्शी के द्वारा कार्क की पतली काट पर इन्होंने खोजा था। इसके पश्चात गाइस जो कोशिका होता है, कोशिका के बारे में रॉबर्ट हुक ने खोजा था। फिर कोशिका के, कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था। कोशिका के बारे में ल्यूवेनहॉक ने बताया तथा कोशिका के बारे में एक ही साइंटिस्ट नहीं अपितु ढेर सारे साइंटिस्टों ने अपने अपने मत दिए। कोशिका के केंद्रक के बारे में, कोशिका के कोशिका द्रव्य के बारे में, कोशिका सिद्धांत के बारे में, इन सब के बारे में अलग-अलग वैज्ञानिक ने अपना मत दिया, अपने सिद्धांत को प्रतिपादित किया। ये सब हम आपको इस चैप्टर में पढ़ाएंगे। फिर कोशिका का निर्माण, कोशिका के प्रकार में जैसे कोशिका द्रव्य, केंद्रक, कोशिकांग, प्लास्टिड, रसधानियाँ, माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका केंद्रक, इन सब के बारे में हम लोग इसमें अध्ययन करेंगे कोशिका के बारे में। टोटली चैप्टर में इसमें हमें कोशिका के बारे में पढ़ना है और इसमें एक पोर्शन आता है कोशिका विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन, इन सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। फिर इसके पश्चात हम लोगों का छठवां चैप्टर इसमें बायोलॉजी का दूसरा चैप्टर है ऊतक, टिश्यू। ऊतक क्या होते हैं? कोशिकाओं के समूह को हम लोग ऊतक कहते हैं। इसमें हम लोग जंतु ऊतक व पादप ऊतक के बारे में पढ़ेंगे, जैसे विभज्योतक ऊतक, अस्थायी ऊतक, सरल अस्थायी ऊतक, जटिल अस्थायी ऊतक। इसके पश्चात है जंतु ऊतक, एपिथेलियम ऊतक, विभिन्न प्रकार के ऊतकों के बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे तथा उसकी संरचना के बारे में भी पढ़ेंगे। इसके पश्चात गाइस जो हम लोगों का इसमें तीसरा अध्याय है वह है जीवों में विविधता। जो जीवों में विविधता आर एच व्हिटेकर नामक वैज्ञानिक ने जीवों को पांच भागों में वर्गीकृत किया था, जिसमें इसमें पहला आता है मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी, एनिमलिया। गाइस ये हमारे जो जीव विज्ञान के हैं लेखक या साइंटिस्ट, जिसे हम लोग आर एच व्हिटेकर के नाम से जानते हैं, उन्होंने जीवों को पांच भागों में विभाजित किया, जीवों को पांच जगत में वर्गीकृत किया, जिसमें पहला आता है मोनेरा, दूसरा आता है प्रोटिस्टा, तीसरा फंजाई, चौथा प्लांटी, पांचवा एनिमलिया। इसके साथ साथ उन्होंने जीवों को एक ऑर्डर क्रम में रखा है, जिसमें सबसे नीचे आता है जात, फिर वंश, फिर कुल, गण, वर्ग, संघ, जगत, इन सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। फिर इसके पश्चात उन्होंने विभिन्न प्रकार के जलीय जीवों को एक तरफ, स्थलीय जीवों को एक तरफ, विभिन्न प्रकार के जीवों को अलग-अलग श्रेणी में बांटा। जैसे अब उसमें मोलस्का आता है, मोलस्का आता है, प्लेटीहेलमिन्थीज, एस्केलहेल्मिन्थीज, तमाम प्रकार के जीवों को उन्होंने वर्गीकृत करके विभिन्न प्रकार के जगतों में बांटा है, या हम लोग उसमें पढ़ेंगे। फिर इसके पश्चात गाइस ये हम लोगों का तीन चैप्टर हो गया, जीवन की मौलिक इकाई, इसमें हम लोग कोशिका के बारे में पढ़ेंगे, इसमें हम लोग टोटली टिश्यू के बारे में पढ़ेंगे, और इसमें जीव में विविधता में जो उन्होंने विभिन्न प्रकार के जीवों को वर्गीकृत किया है, उसे एक श्रेणी में रखा है, हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर इसके पश्चात गाइस आता है हम लोगों का तेरहवां चैप्टर, हम बीमार क्यों होते हैं। जो तेरहवां चैप्टर है हम बीमार क्यों होते हैं, इसमें हम लोग जो हमारा प्रतिरक्षा तंत्र है, जो बाह्य कारक बाह्य कारकों से हमारे प्रतिरक्षा तंत्र पर क्या इफेक्ट पड़ता है जिससे हम लोग बीमार होते हैं। कुछ सूक्ष्म जीव होते हैं जो हमारे प्रतिरक्षा तंत्र को प्रभावित करते हैं, जिसके कारण हम लोगों को बीमारी होती है। जैसे रोग भी होते हैं, जैसे संक्रामक रोग, असंक्रामक रोग, सूक्ष्म जीवों के द्वारा फैलने वाले रोगों के बारे में हम लोग इसमें अध्ययन करेंगे तथा उसके साथ साथ हम लोग इसमें निवारण के बारे में भी, उसके जैसे कोई सूक्ष्म जीव है उससे हमें ये विकार होता है तो उससे हमें छुटकारा कैसे पाना, उसका उपचार क्या है, उसके बारे में भी हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे, हम बीमार क्यों होते हैं। फिर इसके पश्चात गाइस जो हम लोगों का पांचवा चैप्टर आता है, इसमें प्राकृतिक संपदा। प्राकृतिक संपदा में जैसे जो हमारे कार्बन चक्र हो गए, नाइट्रोजन चक्र हो गए, जल चक्र हो गए, और पेड़ पौधे जो वायु प्रदूषण है, जल प्रदूषण है, ये सब हो रहे हैं, इनको रोकने के लिए, इनके बचाव के लिए, इनसे होने वाले विभिन्न प्रकार के रोगों के बारे में पढ़ेंगे तथा इनके बचाव के बारे में भी पढ़ेंगे। फिर इसके पश्चात गाइस हम लोगों का पंद्रहवां आता है खाद्य संसाधनों में सुधार। जैसे गाइस पहले के ज़माने में हम लोगों का जनसंख्या जो था वो बहुत कम था और हमारे खेत अधिक थे, लेकिन आजकल भारत की बढ़ती जनसंख्या इतनी अधिक हो गई है, लेकिन जो हमारे खेत हैं उनमें वृद्धि नहीं हो रही। तो हम लोग जो पुराने बीज हैं उसमें कुछ मॉडिफाई करके ऐसे नए बीज का निर्माण करें कि जो स्थान कम हो पैदावार अधिक हो, स्थान कम हो पैदावार अधिक हो, जिससे बढ़ती जनसंख्या में खाद्यान्न की आपूर्ति कर ली जाए। तो इसमें हम लोग कुछ हाइब्रिडेड बीजों का निर्माण करेंगे, कुछ जो पुराने बीज हैं उसे हम लोग मॉडिफाई करके नए बीज में बनाएंगे। इस प्रकार के प्रक्रम को हम लोग खाद्य संसाधनों में सुधार में पढ़ेंगे तथा इसमें हम लोग मत्स्य पालन, मधुमक्खी पालन, इन सब के बारे में भी पढ़ेंगे। या गाइज हो गया आज हम लोगों का कक्षा नौ के सिलेबस ओवरव्यू। इसमें आपको केमिस्ट्री प्रज्वल सर पढ़ाएंगे, फिजिक्स अनिकेत सर पढ़ाएंगे और बायोलॉजी मैं Sachin Sir आप लोगों को पढ़ाऊंगा। I hope अगर वीडियो आपको अच्छा लगा, आप सभी को पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।